गुड मॉर्निंग इस्टोरेंट्स आज हम लोग चैप्रे टू रीट करेंगे चलिए स्टाट करते हैं अकरम की इद ये स्टोरी किसके बारे में अकरम के बारे में अकरम अपने माबाप का एकलौता बेटा था उसके वालिद अमीर तो ना थे अकरम की हर खुआईश है थी आला मकान पूरा करने की कोशिश करते थे यही वज़ा थी कि वो जिद्धी हो गया था ये कहानी अकरम के बारे में जो अपने माबाप का एकलौता बेटा था उसके वालिद ना तो अमीर थे अमीर तो ना थे लेकिन अकरम की हर खुआईश जहां तक मुम्किन हो थी आला मकान पूरा करने की कोशिश करते थे यही वज़ा थी कि वो जिद्धी हो गया था एक मरतबा अकरम के वालिद रात को घर लोटें तो उन्होंने अकरम को खेलने, कूदने और शोर मचाने के बजाए बिस्तर पर सोता हुआ देखा उन्होंने हैरत से अपनी बेगम से उसकी वज़ा पूछी तो उन्होंने जवाब दिया कि वो अपनी खुआशात पूरी करवाना चाहता है इसलिए वो आपसे नाराज है एक मरतबा क्या हुआ कि अकरम के वाली जब घर लाटे तो उन्होंने देखा कि अकरम ना तो क्येल रहा है ना तो कूद रहा है ना शोर मचा रहा है यह सब करने के बजाए वो बिस्तर पर सो रहा है उन्होंने उसे बहुत हैरत हुई और वो अपनी बेगम से पूछे कि क्या वज़ा है कि अकरम सो रहा है तो उन्होंने कहा कि वो अपनी खुआशात पूरी करवाना चाहता है इसलिए वो आपसे नराज है वो अपने जिद पूरी करवाना चाहता है इसलिए वो अपने वालिद से नाराज है तो स्ट्रेंट्स आज हम लोग अतना ही रहने देते हैं आगे का हम लोग नेक्स्ट क्लास में रीट करेंगे ओके थैंक्ट्यू